हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा छठवीं गणित के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम प्रश्नावली दो दशमलव दो के जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने वाले हैं। और इससे पहले जो वीडियो है उसमें मैंने अलग अलग नियम जो इस प्रश्नावली के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आवश्यक है उनको डिटेल में समझाया है। तो चलिए अब प्रश्नों को देखते हैं और साथ ही कौन से नियम यहाँ पर अप्लाई हो रहे हैं उसको भी देखते चले जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या बोलता है, निम्न प्रश्नों को दी गई जानकारी के आधार पर बिना गुना या योग किए हल कीजिए। कहने का मतलब इसको योग करना या गुना करना हमें नहीं है और डायरेक्ट जो है कि इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर कौन सा नियम अप्लाई होने वाला है ये आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर जो नियम अप्लाई होने वाला है उसको हम क्रम विनिमय नियम कहते हैं। कौन सा नियम कहते हैं? क्रम विनिमय नियम। अब देखो क्रम विनिमय नियम दो ठोक था, आप लोग को बताया था। अब यदि उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इसको ध्यान से समझिए। क्रम विनिमय नियम दो होते हैं, एक होता है योग वाला, ठीक है। योग वाला क्रम विनिमय नियम क्या कहते हैं, सपोज दो संख्याएं हैं, जैसे कि ए और बी दो संख्याएं हैं, ठीक है। ए और बी को हम क्या कर रहे हैं, योग कर रहे हैं, तो इसका योगफल कितना मिल रहा है, सी मिल रहा है। यदि हम दूसरी संख्या को पहले लिख दें और पहली संख्या को बाद में लिखें और इसको योग करें तो भी हमें योगफल सी ही मिलेगा। यदि हम इसको किसी संख्या के रूप में देखें तो यहाँ पर देखो ये जो पंद्रह है, ठीक है, पंद्रह और पच्चीस क्या है, दो संख्याएं। यहाँ पर पच्चीस को क्या किए, पहले लिख दिए, और ये जो पंद्रह पहले उसको बाद में लिख दिए। तो यहाँ पर जैसे कि पंद्रह धन पच्चीस बराबर चालीस है, ठीक है, पंद्रह धन पच्चीस बराबर चालीस है। यदि हम इसको आगे ला देते हैं, इसको बाद में कर देते हैं जैसे यहाँ पर किया है, तो भी इस नियम के अकॉर्डिंग आंसर कितना आना चाहिए, सेम आना चाहिए। तो यहाँ पर चालीस है तो यहाँ पर भी कितना आ जाएगा, चालीस हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके का रिलेशन यहाँ पर भी देखो, चालीस धन शून्य बराबर चालीस दिया है तो शून्य धन चालीस बराबर भी चालीस होगा। तो यहाँ पर कौन सा नियम अप्लाई हो रहा है, यहाँ पर क्रम विनिमय नियम अप्लाई हो रहा है, ठीक है। अब देखो जितना भी जोड़ने वाला था उसको हमने सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पर बच गए गुना वाला। तो गुना वाला क्रम विनिमय नियम क्या होता है उसको भी देख लेते हैं। तो क्रम विनिमय नियम सिर्फ दो संक्रियाओं में काम करते हैं, एक तो योग और एक आपका गुना, ठीक है। अब गुना वाला क्रम विनिमय नियम क्या है, यदि दो संख्याएं हम इस तरीके से लेते हैं ए और बी और आपस में गुना करते हैं और इसका योगफल क्या मिलता है हमको, सी मिलता है। यदि हम बी को पहले रखें, ए को बाद में रखें और उनके बीच में गुना करें तो भी हमें योगफल सी मिलता है, ठीक है। और ये किन के लिए बात कर रहे हैं हम, ये जो है कि आपकी प्राकृत संख्या, ठीक है, और पूर्ण संख्या, पूर्णांक, या फिर आपका भिन्न संख्या, ठीक है। तो इन सभी संख्याओं के लिए आपके ये दो दशमलव संख्या होते हैं जो आगे चल के हम पढ़ने वाले हैं, है ना। इन सभी संख्याओं के लिए आपका सिर्फ योग और गुना वाला जो नियम है वही फॉलो करता है। क्या है देखिए, इस नियम के अकॉर्डिंग यदि एक संख्या है उसके साथ आप दूसरी संख्या को गुना कर रहे हो, आपको एक गुणनफल मिलेगा। यदि दूसरी संख्या के साथ आप पहली संख्या को गुना करोगे तो भी आपको वही मिलेगा। देखो कान को क्या है, सीधे पकड़ो या उल्टा पकड़ो, पकड़ने से मतलब है वैसी है। इसमें आप पहले इसको ले लिए, बाद में इसको ले लिए, या फिर इसको पहले ले लिए इसको बाद में ले लिए, मतलब तो सेम है, है ना। तो उसका जो गुणनफल है वो क्या होगा, इक्वल होता है। तो इस नियम के अकॉर्डिंग यहाँ पर देखो, जैसे कि सत्रह गुना तेईस है, है ना, और इसका गुणनफल कितना मेरा तीन सौ इक्यानवे। सेकंड में क्या किया है, ये तेईस को पहले ले लिया, सत्रह को बाद में कर लिया। आखिर जो गुना हो रहे संख्या है वही है, सेम है, तो उसका जो गुणनफल है वो भी वही आएगा, ठीक है, उसका गुणनफल भी तो वही आएगा। तो इसमें वो हम आसानी से ऐसे सॉल्व कर सकते हैं बिना यहाँ पर गुना किए। यहाँ पर देखो उनचालीस गुना एक बराबर उनचालीस है, तो एक गुना उनचालीस। यहाँ पर हमने क्या किया कि जो सेकंड संख्या उसको पहले बना दिए और जो पहले संख्या उसको सेकंड बना दिए, तो यहाँ पर आंसर क्या है, यही चाहेगा, ठीक है। तो इसको अपन ऐसे रख लेते हैं। यहाँ पर देखो जो नियम है उसी को यहाँ पर दे दिया है, ए गुना बी बराबर सी है, तो बी गुना ए बराबर भी क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो पहला क्वेश्चन है उसको हम बिना सॉल्व करे यहाँ पर आंसर को बता सकते हैं। चलिए अब सेकंड नंबर का प्रश्न को देखते हैं और इन प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है। क्या बोलता है ये प्रश्न, निम्नलिखित सवालों को ऐसे क्रम में लिखकर योगफल ज्ञात कीजिए जिससे योग की संक्रिया आसान हो जाए। तो इसका मतलब समझिए ये क्या है। चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ और फिर आपको समझना होगा कि इसमें क्या चीजें हैं, ठीक है। जैसे कि मैं मान लो चार में एक जोड़ता हूँ, ठीक है, तो ये आपको सरल लगेगा कि चार में मैं तीन जोड़ूंगा, वो ज़्यादा सरल लगेगा। डेफिनेटली चार में एक जोड़ेंगे तो ये पाँच होता है, ये सरल लगेगा, और चार में तीन जोड़ेंगे तो सात होता है, ये कठिन लगेगा, ठीक है। ये ज़्यादा सरल है और ये उसके तुलना में क्या है, कठिन है। इसी तरीके से मान लो सात में मुझे तीन जोड़ना है, तो सात तीन दस होता है, ठीक है। और यदि मेरे को सात में चार जोड़ना है तो सात चार ग्यारह होता है। तो कौन सा ज़्यादा इजी होगा? यहाँ पर जो दस आता है ना वो ज़्यादा इजी है। इसी तरीके से यहाँ पर एक चीज़ को और समझिए, आठ में दो जोड़ना ज़्यादा सरल है कि आठ में तीन जोड़ना ज़्यादा सरल है? आठ में दो जोड़ना दस, ठीक है, ये ज़्यादा सरल है। यदि आठ में मैं एक जोड़ता हूँ तो नौ आता है, लेकिन आठ में दो जोड़ने से दस आता है। तो जहाँ पर योग करने से ये दस वाला पोर्शन आए, ऐसे वाले अंकों को, ऐसे वाले संख्याओं को हमको पहले लेना है, ठीक है। जहां पर योग करने से दस आ रहा हो, ऐसे अंकों को पहले लेना है, उसको आपको जोड़ना है। अब यहाँ पर प्रश्न को समझिए, ध्यान से देखो, ठीक है। पहला वाला प्रश्न को देखो, यदि नौ में मैं एक जोड़ता हूँ तो मुझे दस मिलेगा, ठीक है। दस मिलने के बाद हासिल आएगा, फिर यहाँ पर एक आ जाएगा, ये नौ हो जाएगा, नौ में एक जोड़ के फिर से दस हो जाएगा, फिर हासिल आएगा, ये छः हो जाएगा, छः में चार जोड़ गए तो फिर से दस हो जाएगा, ठीक है। वहीं पर यदि मैं नौ और आठ को जोड़ता हूँ तो सत्रह होता है। ये मेरे लिए आसान है नौ आठ सत्रह बोलना, ठीक है। लेकिन यदि आपको बोला जाए या कोई छोटे बच्चे को बोला जाए तो वो क्या करेगा, वो हाथ में ऐसे गिनेगा नौ, फिर उसके बाद दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, तो ये ज़्यादा कठिन है, ठीक है। तो जो चीज़ें सरल लगे उन चीज़ों को करना है, है ना। उसी तरीके से यहाँ पर देखो, दो और आठ को जोड़ोगे तो दस होता है, छः और चार को जोड़ोगे तो दस होता है। तो जिनको जोड़ने से दस आता है ऐसे वाले को आपको साथ में रखना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करना है उसको देखो। मैं क्या करता हूँ, पहला को ही सॉल्व करता हूँ, हल लिखते हैं, ठीक है। आप ऐसा है, आप हल लिखोगे और उसके बाद कैसे करोगे। ये जो संख्या दिया है ये पहले से जमा हुआ है, ठीक है। अपन को करना क्या है, इसको ग्रुपिंग करना है। क्या करना है, ग्रुपिंग। जैसे इसको इस तरीके से ले लेना है और ये जो वन टू फोर एट है इसको बाद में रहने देना है, मतलब कि इन दोनों को पहले जोड़ना है, ठीक है। तो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ, ये वाला नौ और ये वाला एक जुड़ेगा, ठीक है। देखो इकाई से इकाई जोड़ता है, इकाई से इकाई जोड़ता है, ठीक है। तो नौ, नौ के साथ एक जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, दस। फिर कितना आ जाएगा हासिल, एक, ठीक है। आठ और एक कितना हो जाएगा, नौ, नौ में फिर एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दस, ठीक है। फिर यहाँ पर जीरो आ जाएगा, फिर हासिल में एक आ जाएगा, ठीक। अब ये कितना हो गया, पाँच और एक छः, छः और चार कितना हो जाएगा, दस। फिर से यहाँ पर जीरो लगा देंगे, ठीक है। फिर से एक हासिल आ जाएगा। अब ये कितना हो गया, चार, तीन और एक कितना हो गया, चार। अब यहाँ पर सैकड़े में कोई नहीं है तो सीधा सीधा इस चार को हम ऐसे उतार लेंगे और इस टू को भी उतार लेंगे और यहाँ पर जो दिया है उसको इसके बाद इस तरीके से लिख लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो इकाई में क्या है, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर इकाई में क्या है, आठ है। जीरो और आठ आपस में जुड़ेंगे तो कितना हो जाएंगे, आठ ही होंगे।
जीरो और फोर ये आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएंगे, फोर ही होंगे। और जीरो और टू इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएंगे, टू ही होंगे। अब देखो कितना आसान हुआ है ना, शून्य और आठ को जोड़े आठ आ गया, शून्य और चार को जोड़े चार आ गया, शून्य और दो को जोड़े दो आ गया। इसी सरलता की बात यहाँ पर प्रश्न में किया जा रहा है, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ये चार है और ये क्या है, एक है। चार और एक को जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर जो दस हजार की जगह में है दो है, इसके साथ जोड़ने के लिए कोई नहीं, तो इस तरीके से आपको क्या मिलेगा, पहले वाले का आंसर मिलेगा, ठीक है। अब जो है कि हम सेकंड वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं इसी तरीके से, तो क्या मिलेगा उसको देखते हैं। देखो ये यहाँ पर दिया हुआ है, तो सबसे पहले तो आप इस तरीके से लिखेंगे, हल लिखेंगे, और यहाँ पर जो प्रश्न दिया है उसको अपने कॉपी में उतारेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, देखो ये बत्तीस है, बत्तीस साथ बत्तीस के साथ इस अड़सठ को जोड़ना आसान है, बत्तीस के साथ इस अड़सठ को जोड़ना आसान है, तो अपन अड़सठ को यहाँ पर आगे ला देते हैं और इसको एक ग्रुप में रख देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो छः चार दस, ठीक है, तो इनको जोड़ना आसान हो जाएगा, इसलिए अपन क्या करते हैं, इनका भी जोड़ा बना देते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसका जोड़ा बना देंगे, है ना। अब इसको जोड़ते हैं, देखो दो और आठ कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, तो यहाँ पर शून्य हो गया, ठीक है। दो और आठ दस, ऐसे दस आते हैं ना, दस का शून्य को यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है। तो शून्य को लिख लिए, और ये वाला एक क्या हो जाएगा, यहाँ पर हासिल, सॉरी यहाँ पर हासिल आ जाएगा। अब क्या हो जाएगा, ये तीन और एक चार, चार और छः दस, तो ये कितना हो गया, सौ हो गया, ठीक है। बत्तीस और अड़सठ सौ। यहाँ पर देखते हैं क्या मिलता है अपन को, छः और चार दस, दस का शून्य, ठीक है, हासिल आया एक। अब ये कितना हो गया, ये चार और एक पाँच, पाँच और चार नौ, ठीक है, पाँच और चार कितना हो गया, नौ हो गया। अब यहाँ पर क्या है, पाँच है, यहाँ पर क्या है, पाँच है, पाँच और पाँच दस, हासिल आया एक, तो ये कितना हो गया, तीन, ठीक, समझ आया। अब क्या करना है अपन को, इसको जोड़ना है फाइनली। तो देखो शून्य और शून्य आपस में जुड़ेंगे तो शून्य हो गया, नौ और शून्य आपस में जुड़ेंगे तो नौ होंगे, शून्य और एक को जोड़ेंगे तो एक हो जाएंगे, और ये लास्ट में तीन, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखो जब हम यहाँ पर योग कर रहे हैं ना तो बड़ी आसानी से हो रहा है। यहाँ पर भी देखो आठ और दो को जोड़े दस, आसानी से आ गया, ठीक है, हासिल आया ये, ये जो है कि चार हो गया, छः और चार दस होता है, है ना, ये वाला अपन को पता है, ये भी आसानी से हो गया। इसी तरीके से यहाँ पर देखो छः और चार दस हो गया, दस का शून्य आया, हासिल आया एक, चार और एक पाँच, पाँच चार नौ, ठीक है, इस तरीके से। और फिर पाँच और पाँच दस, हासिल आया एक, दो और एक तीन। तो ये क्या होता है, इस तरीके से आपको ऑब्जर्व करना है कि किसको जोड़ने से दस आ रहा है। यही इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने का फंडा है। अब आप तीसरे नंबर का प्रश्न को देखो, तीसरे नंबर का प्रश्न क्या बोलता है, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ देखिए सात और छह को जोड़ोगे, है ना, सात और छह को जोड़ोगे तो कितना होता है, तेरह होता है। अब इसको जोड़ोगे तो आपको हाथ का यूज करना पड़ेगा। वहीं पर यदि सात और तीन को बोलें तो सात तीन दस होता है, ठीक है। मैंने बोला था जिनको जोड़ने से दस आता है ना उसको साथ में रखना है, ठीक है। तो ये जो योग की प्रक्रिया होती है वो क्या हो जाती है, इजी हो जाती है। तो अपन वैसी करते हैं, यहाँ पर हल लिख लेते हैं, ठीक है। और फिर ये टू फोर सेवन है, इसके साथ किसको ला देते हैं, वन फाइव थ्री को ला देते हैं, क्योंकि सात तीन दस हो रहा है तो यहाँ पर इसको जोड़ना आसान हो जाएगा। फिर इस तरीके से इसको लिख लेंगे। अब यहाँ पर इक्वल का साइन लगाएंगे, ओके। अब देखो सात तीन सात तीन कितना हो जाएगा, दस होगा, हासिल आया एक, चार और एक पाँच, पाँच और पाँच दस, फिर से दस आ गया। फिर यहाँ पर हासिल में एक, दो और एक तीन, तीन और एक चार, तो यहाँ पर चार आ गया। और यहाँ पर बगल में क्या दिया है, थ्री सेवन सिक्स दिया है। अब इसको अपन को जोड़ना है, देखो जीरो आया है, जीरो के साथ छह को जोड़ोगे तो कितना होगा, छह ही आएगा, ठीक है। फिर जीरो के साथ सेवन को जोड़ोगे, जीरो के साथ सेवन को जोड़ोगे तो कितना आएगा, सात आएगा। चार और तीन कितना होता है, सात होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला को भी क्या है, हम इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए चौथा नंबर का प्रश्न, चौथा नंबर का प्रश्न में किनका जोड़ा करने से हमको दस मिलता है। तो यहाँ पर देखो ये तीन दिया है, यहाँ पर सात दिया, सात तीन दस हो रहा है, है ना। तो इसको जोड़ना क्या है, ज़्यादा इजी है। तो अपन चौथा नंबर का प्रश्न को जब सॉल्व करेंगे तो उसी तरीके से यहाँ पर भी हल लिखो पहले, और ठीक है। और वन फोर थ्री के साथ किसका जोड़ा बनाना है अपन को, एट फाइव सेवन वाले को बनाना है। और ये जो फोर फाइव सिक्स है ना, इसको अपन को बाद में इसमें जोड़ना है, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है और इसको जोड़िए, तीन और सात को जोड़ोगे तो दस हो जाएगा, हासिल आया एक, ठीक है। तीन सात दस, हासिल आया एक, चार और एक पाँच, पाँच और पाँच दस, फिर हासिल आया एक, ठीक है। ये कितना हो गया दो, दो और आठ कितना होता है दस, तो यहाँ पर कितना आ गया हजार, ठीक है। अब अपन को क्या करना है, हजार में इस फोर फाइव सिक्स को जोड़ने हैं, तो ये बड़ा ही इजी हो जाएगा। कैसे इजी हो जाएगा, देखो शून्य के साथ छः को जोड़ोगे तो छः ही हो जाएगा, शून्य के साथ पाँच को जोड़ोगे तो पाँच ही आएगा, शून्य के साथ चार को जोड़ोगे चार ही आएगा, और एक तो यहाँ पर अकेला है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्या हो जाता है, सॉल्व हो जाता है। अब पांचों नंबर का प्रश्न को देखो, पांचों नंबर का प्रश्न में किनको जोड़ने से आपको जीरोस प्राप्त होंगे। यहाँ पर देखो आठ और दो दस, ठीक है। कभी भी आप जो है कि ये जो प्रश्न है इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको यही देखना है कि किनको जोड़ने से आठ दो दस इस प्रकार का कंडीशन आपको प्राप्त होते हैं। तो अपन इस तरीके से लिख लेंगे, फिर उसके बाद three two nine five eight है, इसको पहले लिख लिए और इसके बाद इसको लिख लेंगे, ठीक है। One two zero four two.
और लास्ट में अपन ये जो अपना पाँच हजार है इसको लिख लेंगे। अब इसको क्या करना है, अपन को जोड़ना है। जोड़ेंगे तो कैसे हो जाएगा, इसको देखो आठ और दो कितना हो जाएगा दस, हाथ में आया एक, ठीक है, आठ दो दस, हाथ में आया एक, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। आठ और दो को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दस होगा। कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। इस दस का इस जीरो को अपन यहाँ पर लिए हैं और एक जो है कि यहाँ पर हासिल, पाँच और एक कितना हो गया छः, छः और चार दस, फिर से दस आ गया, फिर हासिल आया एक, ठीक है। दस का जीरो को यहाँ पर लेना है, हासिल को इसमें लेना है। नौ और एक कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और यहाँ पर कितना दिए जीरो, दस और जीरो जीरो, तो यहाँ पर कितना आ गया, फिर से जीरो आ गया, ठीक है। नौ और एक दस, दस का जीरो लेना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तो जीरो दिया है, दस में जीरो को जोड़ोगे दस ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो दो, यहाँ पर एक हासिल आएगा, है ना, नौ और एक दस हुआ तो हासिल आ गया, दो और एक तीन हो गया, तीन और दो कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक है, कितना हो जाएगा तीन और एक चार, तो यहाँ पर अपन लिख लेते हैं चार, ठीक है। और इसमें अपन को जोड़ना है पाँच हजार को, पाँच हजार को जोड़ेंगे तो कैसे होगा, जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो होगा, जीरो में फिर जीरो जोड़ेंगे फिर जीरो होगा, जीरो में फिर जीरो जोड़ोगे तो जीरो होगा, पाँच और पाँच कितना हो जाएगा दस, हाथ में आया एक, चार और एक पाँच। तो इस तरीके से हमें इसमें आंसर प्राप्त होगा। तो आपको इस प्रश्न को सॉल्व करते समय सिर्फ इतना ध्यान देना है कि किनको जोड़ने से आपको 10 प्राप्त हो रहा है। जैसे 9 और 1 को जोड़े तो 10 प्राप्त हुआ, तो इनको जोड़ी बनाए, है ना। 2 और 8 को जोड़े तो 10 हो रहा है, 6 और 4 को जोड़े तो 10 हो रहा है, तो इन दोनों का जोड़ा बनाए, इन दोनों का जोड़ा बनाए। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है, आपको ध्यान से देखना है प्रश्न को, उसके बाद उसको सॉल्व करना शुरू करना है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, किसी भी राशि में शून्य का गुना करने से कौन सी पूर्ण संख्या प्राप्त होती है? तो देखो इसको याद रखना, किसी भी राशि में यदि हम शून्य का गुना करते हैं ना तो हमें शून्य ही प्राप्त होगी। अच्छे से याद रखना इसको, ठीक है। इसके बेसिस पे और भी क्वेश्चन इसमें बनाने हैं। तो किसी भी राशि में यदि हम शून्य का गुना करते हैं तो हमें शून्य ही प्राप्त होता है। अब नेक्स्ट प्रश्न ये है, योग के लिए संवरक नियम क्या है? ठीक है, योग के लिए संवरक नियम क्या है? तो देखो इसका उत्तर क्या है। योग के लिए संवरक नियम, किसी संख्या समूह के सदस्यों, संख्या समूह का मतलब जैसे प्राकृत संख्या होता है, पूर्ण संख्या होता है, पूर्णांक संख्या होता है, ठीक है, तो ऐसे तो किसी संख्या समूह के सदस्यों का योगफल उसी संख्या समूह के सदस्यों में से कोई प्राप्त हो तो इसे योग के लिए संवरक नियम कहेंगे।
अब यहाँ पर देखो ये और इसको समझो, जैसे कि ये पूर्णांक संख्या समूह है। पूर्णांक संख्या समूह में कौन-कौन से सदस्य हैं? शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, जितना भी आप पॉजिटिव नंबर लिखना चाहो वो सब जो है कि पूर्ण संख्या समूह के सदस्य हैं। अब इनमें से हम कोई दो सदस्य को लेते हैं और उनका योग करते हैं, ठीक है। एक और दो क्या है? पूर्ण संख्या समूह के सदस्य हैं। इनको जोड़ोगे तो हमको क्या मिल रहा है? तीन, और ये तीन भी क्या है? पूर्ण संख्या समूह के सदस्य हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? ये सभी अपने ही समूह में हैं, ठीक है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे? योग का संवरक नियम, या सिंपल शब्दों में बोला जाए तो किसी संख्या समूह के सदस्यों का योग करने पर उसी संख्या समूह का सदस्य प्राप्त हो तो उसे योग का संवरक नियम कहते हैं। तो आपको इतना लिखना पड़ेगा, आपको ये पूरा लिखना है और ये जो आपका यहाँ तक एग्जाम्पल को भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। संक्रियाओं के गुण के आधार पर निम्नलिखित खाली स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक। तो यहाँ पर अपन देखते हैं और क्या-क्या संक्रियाओं के गुण हैं उसको देखते हैं। तो यहाँ पर देखो two three seven six plus four five five nine. अब यहाँ पर दो संख्याएँ उनका योग कर रहे हैं। दूसरे साइड में देखो जो पहली संख्या है उसको क्या किए हैं? प्लस के बाद में लिखे हैं। पहली संख्या को क्या किए हैं? प्लस के बाद लिखे हैं। तो प्लस के बाद वाली जो संख्या है वो कहाँ पर आ जाएगी? पहले आ जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर कौन सा नियम अप्लाई हो रहा है? यहाँ पर अप्लाई हो रहा है क्रम विनिमय, ठीक है। यहाँ पर कौन सा नियम अप्लाई हो रहा है? क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम में क्या होता है? A plus B is equal to B plus A होता है। कहने का मतलब है संख्याओं के क्रम को बदल दोगे, जैसे ए की जगह आप बी को लिखे हो, बी की जगह ए को लिख रहे हो, है ना, तो इससे जो उसका परिणाम है वो चेंज नहीं होता है। उसी आधार पर इसका आंसर हम जो है कि लिख पा रहे हैं। अब यहाँ पर देखो, एक के साथ आप शून्य का गुना कर रहे हो या फिर शून्य के साथ एक का गुना कर रहे हो। अभी थोड़ी देर पहले हमने एक नियम लिखा था कि किसी भी संख्या में यदि हम शून्य का गुना करते हैं तो हमें आंसर क्या प्राप्त होता है? हमें आंसर शून्य प्राप्त होता है, ठीक है। यदि हम शून्य में किसी भी संख्या का गुना करते हैं या शून्य को किसी भी संख्या में गुना करते हैं तो वहां पर हमको उत्तर शून्य ही प्राप्त होगा। देखो, एक गुना शून्य करो या शून्य गुना एक करो, आपको आंसर कितना प्राप्त होगा? शून्य ही प्राप्त होगा। अब तीसरा वाला को देखो क्या बोलता है। यहाँ पर एक्चुअल में हमको ऊपर में जो संख्याएं दिया है उनमें से नीचे जो संख्या है उसको घटाना है और घटाना है ठीक है, अब यहाँ पर जो ये खाली स्थान है, ठीक है, इन खाली स्थान पर क्या आएगा ये हमको बताना है। तो ध्यान दो, यहाँ पर छः है, यहाँ पर सात है। छः में हमें कुछ संख्या घटाना है और सात आना चाहिए। ठीक है, छः में कुछ संख्या को घटाना है और सात आना चाहिए। तो आप ये बताइए कि इनमें हम क्या घटाएंगे तो सात आ सकता है। छः से छोटी कोई भी संख्या को घटाते हो आप, चाहे आप एक घटाओ, ठीक है, तो आपको पाँच मिलेगा। समझ आ रहा है? छः से छोटी आप जो है कि कुछ भी संख्या को घटाओ तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको छः प्राप्त हो सकता है। छोटी से छोटी संख्या, छोटी से छोटी पूर्ण संख्या को यदि घटाते हो छः में तो आपको छः ही मिलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, सात आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, हमें यहाँ पर छः से बड़ी संख्या घटाना है। ठीक है, क्या करना है, यहाँ पर छः से बड़ी संख्या को लिखना है और उसको घटाना है तो सात आएगा। अब ये कैसे पॉसिबल है, ये तब पॉसिबल है जब ये छः इससे हासिल लेगा। क्या करेगा, छः इससे हासिल लेगा और उसके बाद कोई संख्या को घटाओगे तब यहाँ पर सात आएगा। ठीक है, तो जब ये छः इससे हासिल लेगा तो क्या बन जाएगा, ये सोलह। अब सोलह में क्या घटाओगे तो सात आएगा, ये आपको पता करना है। तो उसको पता करने का तरीका क्या है कि सोलह में आप इसको घटा दो। ठीक है, सोलह में जब हम सात को घटाएंगे तो क्या आ रहा है, नौ आ रहा है। तो ये नौ को कहाँ पर लिखना है अपन को, यहाँ। तो देखो ये छः जो है कि इससे हासिल लेगा तो ये सोलह हो जाएगा। सोलह में से नौ घटाओगे तो आपको सात मिलेगा। लेकिन ये आपने कैसे तय किया, आपने ये देखा कि छः में यदि हम सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या को घटाते हैं तो पाँच मिलता है, छः में सबसे छोटी पूर्णांक संख्या को घटाते हैं तो अपन को क्या मिलता है, छः मिलता है। इसका मतलब क्या है कि छः से छोटी संख्याओं को घटाओगे तो आपको ये सात नहीं मिलने वाला। ठीक है, इसलिए हमने ये सोचा कि क्यों ना हम इससे हासिल ले लें। हासिल लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सोलह। सोलह में हम कुछ संख्या को घटाकर सात प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन सोलह में क्या घटाएं तो सात प्राप्त होगा, इसको दिमाग लगाने से अच्छा जो यहाँ पर दिख रहा है उसी को घटा देते हैं। ठीक है, तो सोलह में हमने सात को घटाया तो हमको नौ प्राप्त हुआ, ये नौ को यहाँ पर लिख दे। तो इस तरीके से आपको दिमाग लगाना है। अब देखो ये वाला तो इसको हासिल दे दिया है, तो ये खुद कितना बच गया है, खुद ये जो है कि छः बच गया है। ठीक है, छः में जब आप तीन घटाओगे, अब ये छः हो गया है। क्यों हो गया है, क्योंकि ये इसको हासिल दिया था। अब ये छः हो गया है तो ये छः में जब इस तीन को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ठीक है, उस तीन को क्या करेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे। ओके, अब यहाँ का तो खेल खत्म हो गया, ये वाला इससे हासिल लिया नहीं था। अब ये कितना है, आठ है। आठ में कितना घटाओगे तो छः होगा, अब अगेन आठ में कितना घटाएंगे तो छः होगा। इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढने से अच्छा है आठ में से सीधा ये छः जो दिख रहा है सामने में, ठीक है, उसको घटा दो। आठ में जब आप छः को घटाते हो ना, देखो यहाँ पर, ठीक है, आठ में क्या घटाएंगे तो छः प्राप्त होगा। इसका आंसर ढूंढने से अच्छा है आठ में सीधा सीधा छः को घटा दो, ठीक है। आठ में छः को घटाओगे तो क्या मिलेगा, दो मिलेगा। उस दो को यहाँ पर लिख दो। तो इस तरीके से ये जो पांचवा नंबर है ना, ये कि आपका सॉल्व हो जाता है। चलिए देखते हैं छठवां नंबर का प्रश्न। छठवां नंबर का प्रश्न क्या बोलता है, ऐसी कौन सी संख्या है जिसमें उसी संख्या का भाग देने पर वही संख्या प्राप्त होती है। देखो ये जो प्रश्न है वो मौखिक वाला है। मौखिक वाला है मतलब एक शब्द में आपको आंसर देना है, ठीक है। यहाँ पर कोई हल करके सॉल्व करके आपको बताना नहीं। तो इसका जो आंसर है वो सीधा सीधा एक है, लेकिन ये एक कैसे आया उसको देखिए। यदि हम एक संख्या एक है, ठीक है, इसको इसी संख्या से भाग दे रहे हैं तो कितने बार जाएगा, एक एकम एक, एक ही बार जाएगा। तो ऐसी कौन सी संख्या है, ऐसी संख्या एक है जिसमें उसी संख्या का भाग देने पर वही संख्या प्राप्त होती है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, एक। तो आपको डायरेक्टली एक आंसर देना है। ये वाला आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है। अब नेक्स्ट प्रश्न है सातवां नंबर का प्रश्न। सातवां नंबर का प्रश्न, चलिए सातवां नंबर का प्रश्न देखते हैं। सातवां नंबर का प्रश्न क्या बोलता है, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या और एक अंकों की सबसे छोटी पूर्ण संख्या का गुणनफल बताइए। तो इसको हल करने का टेक्निक सिंपल है। सबसे पहले हल लिखो, ठीक है। अब उसके बाद चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बोला है तो चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण संख्या। अब यहाँ पर बड़ी संख्या पूर्ण बोलो या फिर प्राकृत बोलो या फिर पूर्णांक बोलो, सब में वही जाएगा, ठीक है, क्योंकि पूर्ण संख्या बोलोगे तो भी, प्राकृत संख्या बोलोगे तो भी, पूर्णांक संख्या बोलोगे तो भी। यदि आपको चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बोल रहा है तो वो क्या होंगे, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे होगा, ठीक है। इसमें यदि हम एक जोड़ देंगे तो ये पांच अंकों की हो जाएगी, इसलिए ये सबसे बड़ी संख्या होगी चार अंकों की। अब उसके बाद क्या करना है, हमें एक अंकों की सबसे छोटी पूर्ण संख्या पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एक अंकों की सबसे छोटी पूर्ण संख्या शून्य है। देखो जब हम प्राकृत संख्या की बात करते हैं तो सबसे छोटी संख्या क्या होती है, एक होती है, ठीक है। लेकिन जब हम पूर्ण संख्या की बात करते हैं तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या एक अंकों की क्या होती है, शून्य होती है। अब इन दोनों का क्या करना है, गुणन करना है।
नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे और शून्य का गुणनफल ज्ञात करना है, तो इनको हम गुना करेंगे। अब देखो किसी भी संख्या में, किसी भी संख्या में यदि आप शून्य का गुना करते हो तो आपको गुणनफल क्या प्राप्त होता है, शून्य प्राप्त होता है। उस आधार पर यहाँ पर आंसर क्या मिल जाएगा, शून्य मिल जाएगा। ठीक है, किसी भी संख्या में याद रखना, किसी भी संख्या में यदि हम शून्य का गुना करेंगे ना तो हमें गुणनफल शून्य ही प्राप्त होगा। अब देखो मान लो ऐसा कोई संख्या चार से एक बटा दो, ठीक है, अब इसके साथ भी यदि मैं शून्य का गुना करता हूं तो मुझे शून्य ही प्राप्त होगा, इसको याद रखो। यदि कोई संख्या ऐसा है चार दशमलव एक शून्य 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 दो ऐसा टाइप से है, इसके साथ भी यदि आप शून्य का गुना कर दो ना तो आपको गुणनफल शून्य प्राप्त होगा। कहने का मतलब संसार की कोई भी संख्या रहेगी, यदि उसमें आप शून्य का गुना करते हो तो आपको गुणनफल कितना प्राप्त हो जाएगा, शून्य प्राप्त हो जाएगा। अब नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है, और ये मौखिक वाला जो प्रश्न है ना उसका आखिरी प्रश्न है। ठीक है, इसमें क्या बोलता है, यदि छिहत्तर गुना सोलह, यदि छिहत्तर गुनी सोलह बराबर एक हजार दो सौ सोलह हो तो एक हजार दो सौ सोलह, अब कोष्टक दिया है, फिर उसके बाद छिहत्तर बराबर सोलह, ये कैसे आएगा? तो सिंपल से एक चीज याद रखना कि यहाँ पर क्या किया है, ये जो है कि ये छिहत्तर को क्या किया है, तिर्यक गुना किया है। क्या किया है, तिर्यक गुना। ये छिहत्तर जो है कि सोलह के साथ कैसा संबंध रख रहा है, गुना का संबंध रख रहा है। जब तिर्यक गुना करोगे दूसरे साइड में जाएगा तो क्या बनेगा, भाग बनेगा। अब ये तिर्यक गुना यहाँ पर तो दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो इसको दूसरे कॉन्सेप्ट से समझो कि चूंकि गुना का उल्टा क्या होता है, भाग होता है। गुना का उल्टा क्या होता है, भाग होता है। इसलिए यदि छिहत्तर गुना सोलह बराबर बारह सोलह, एक हजार दो सौ सोलह है, तो यदि हम छिहत्तर को दूसरे साइड में ले जाते हैं, छिहत्तर को दूसरे साइड में ले जाते हैं, यहाँ पर ये क्या कर रहा है, गुना कर रहा है, दूसरे साइड में जाएगा तो गुना का उल्टा, गुना का उल्टा क्या करेगा, भाग करेगा। ठीक है, गुना का उल्टा क्या करेगा, भाग। इसलिए यहाँ पर कौन सा चिन्ह आएगा, भाग का चिन्ह आएगा। इस वीडियो में इतना ही, और आप अपने जो किताब है उसको खोलिए यदि आपके पास किताब है तो, और उसको ध्यान से पढ़िए, और जो चीज़ें मैंने यहाँ पर बताई है उसको अच्छे से नोट्स बनाइए। बेस्ट ऑफ लक, मन लगा के पढ़ाई करो। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।